जमात के साथ जुड़े हुए हैं अब। Mujib-ur-Rehman हैं जो कि tablighi jamaat के प्रवक्ता हैं, उनका भी स्वागत है। आ, मेरे साथ रिजवान अहमद थोड़ी देर में जुड़ेंगे, मेरे साथ इस चर्चा में अतिकुर रहमान थोड़ी देर में जुड़ेंगे और सुबुही खान थोड़ी देर में जुड़ेंगे। सुधांशु त्रिवेदी भी मेरे साथ कुछ देर में जुड़ जाएंगे, अभी हमारे साथ लाइव है। आ, मेरे साथ बात करने के लिए मैं सबसे पहले अजय आलोक आपका रुख करता हूं। तीन चीजें बड़ी अहम है, मरकज होती है, पैसा आता है और tablighi jamaat पूरे देश में फैल जाती है और फिर डॉक्टरों पर, पुलिस वालों पर अटैक भी करती है।
देखिए अमीश, मेरा बड़ा साफ मानना है कि जो कुछ हुआ उसमें दो चीज़ों का पता लगाना इन्वेस्टिगेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये फैलाव जानबूझ के करवाया गया या लापरवाही का ये नतीजा है। प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन तो ये है, जो हुआ गलती तो हुई, बहुत बड़ी गलती हुई है, जिसके कारण आज देश में संक्रमण हमारा चौदह हज़ार के लगभग पहुंच रहा है।
जी।
सबसे बड़ी बात है जो कि प्रारंभिक जांच में मुझे अपने स्रोतों से पता चला है कि तेरह से चौदह आदमी, पंद्रह आदमी मलेशिया से आए, इंडोनेशिया से आए, जो ऑलरेडी संक्रमित थे, जिन्होंने लगातार पैरासीटामोल की गोलियां भी खाई और एयरपोर्ट से स्क्रीनिंग में निकल गए, जो एयरपोर्ट से स्क्रीनिंग में निकल गए और जो बाद में पकड़े गए।
ज्यादा है उससे।
जमात की रिस्पॉन्सिबिलिटी तब बनती है जब वहाँ पे तेरह चौदह मार्च से वहाँ पे ऑलरेडी तीन चार हज़ार आदमियों की भीड़ है, वो तेरह चौदह आदमी उसमें बैठ रहे हैं और सत्रह अठारह तारीख से ये लोग वापस तेलंगाना और बाकी जगह जाने लगे। ये मामला प्रकाश में तब आया जब तेलंगाना में जाके जमातियों की पहली मौत होती है।
लेकिन मेरा इस समय इस समय Aar Paar का News18, एक एक सेकेंड, इस समय Aar Paar का और News18 का सबसे मूल प्रश्न यह है, ये पैसा कहां से आया? क्योंकि जमात के प्रवक्ता मेरे साथ हैं, मैं सीधा उनका रुख कर सकता हूं। मैं आपसे जनाब जानना चाहता हूं Mujib-ur-Rehman साहब, ये पैसा कहां से आ रहा था? बैंक के अधिकारियों ने बुलाया था, नहीं बुलाया था?
नहीं, मुझे नहीं मालूम अमीश आप कौन से पैसे की बात कर रहे हैं।
कितने पैसे आए आपके पास?
नहीं, मैं आपको बता दूं आप कौन से पैसे की बात कर रहे हैं। और अभी आपने कहा पैसा बैंक के अकाउंट में आया है, उनके बैंक अकाउंट में आया है, ठीक है। तो जब बैंक अकाउंट में आता है सारा उसका हिसाब सरकार को होता है, उसकी चीजें सरकार को सब मालूम होती है जो बैंक ट्रांजैक्शंस होते हैं। आपको अगर हाँ,
अच्छा, अगर अगर बैंक अधिकारियों के पास हिसाब था, आपके सीए के पास हिसाब था, तो बैंक अधिकारियों के कान क्यों खड़े हुए? दूसरा पॉइंट, अगर आपके पास सारा पैसा लेजिटिमेट था तो मौलाना साहब दौड़े दौड़े क्यों नहीं गए बैंक के अंदर? देखिए ये पैसा लेजिटिमेट है, इकतीस मार्च तक रोक क्यों लगी अकाउंट पे? और maulana saad का क्वारंटाइन तो पूरा हो गया होगा चौदह दिनों का, वो अभी तक कहां है?
वो
आप ही ने बोला था ना मेरे कार्यक्रम में लास्ट खुलासे में कि वो क्वारंटाइन में है चौदह दिनों के लिए, वो क्वारंटाइन से बाहर निकले कि नहीं निकले अभी तक?
नहीं नहीं, मैंने मैंने आपको बिल्कुल बिल्कुल है। अभी लॉकडाउन जब नॉर्मेलसी नहीं नहीं बिल्कुल नॉर्मेलसी जब हो जाएगी, जब बाहर निकलने का कोई मकसद नहीं है, लॉकडाउन चल रहा है, बाहर निकलने का कोई पर्पज, कोई पुलिस नहीं ढूंढ रही है अमीश जी।
वो चौदह दिन तो कंप्लीट हो गए। मकसद नहीं है, पुलिस ढूंढ रही है, मकसद नहीं है,
ये आपको लग रहा है कि पुलिस ढूंढ रही है, पुलिस ने उनको नोटिस भेजे हैं, उन नोटिस का जवाब जा चुका है।
तो नोटिस का मतलब क्या होता है?
कोई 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 जो है वो नहीं, पुलिस नहीं ढूंढी जा रही है।
नोटिस का मतलब क्या होता है? जाएंगे नहीं,
सबको मालूम है कहाँ पर है, क्या है, और कानून अपना काम कर, कानून अपना काम कर रहा है, कानून अपना काम कर रहा है।
नहीं, कहां पर है बताइए ना, चैनल पर बताइए, और फिर अगर दिल्ली पुलिस कार्रवाई नहीं करेगी तो मैं पूछूंगा।
कहीं नहीं, हिंदुस्तान के अंदर ही है, हिंदुस्तान के अंदर ही है, हिंदुस्तान के अंदर ही है और कानून को, कानून की प्रक्रिया के तहत पूरे उसका सपोर्ट करेंगे और उस लड़ाई को कानूनी तौर पे लड़ा जाएगा।
ना ना बताइए, आपने बोला सबको पता है वो कहां पर है, आपको पता है इसका मतलब वो कहां पर है ना, बताइए कहां पर है। ना ना अब तो इसी पे हो जाए, अब तो इसी पे होना चाहिए। maulana saad का पता लग गया है News18 India पर, Aar Paar में maulana saad का पता लग गया है कहां पर है। मुजीब भाई बताइए maulana saad कहां पर है?
मैंने आपको बता दिया अमीश, वो हिंदुस्तान में ही है और हिंदुस्तान की इज्जत, हिंदुस्तान के कानून की इज्जत करते हैं।
आपने बोला है सबको पता है वो कहां पर है, आपको पता है वो कहां पर है, बताइए कहां पर है, बताइए कहां पर है।
भले ही उनके ऊपर जो भी चार्जेस लगाए गए हैं वो किसी साजिश के तहत लगाए गए हैं, लेकिन वो फिर भी उसको कानून के दायरे में जवाब देंगे, कानून के दायरे में जवाब देंगे और कार्रवाई करेंगे।
मैं चार्जेस की बात नहीं कर रहा ना। Mujib-ur-Rehman बताइए मौलाना साद कहां पर है।
मैंने
चलिए मेरे साथ रिजवान अहमद भी जुड़ गए हैं, पेशे से वकील है, इस्लामिक स्कॉलर भी हैं। maulana saad के अकाउंट में पैसे आते हैं रिजवान साहब, आ, बैंक वाले उनको बुलाते हैं क्योंकि वो बड़े साहब हैं इसलिए नहीं जा सकते, उनके सीए जाते हैं। और अभी थोड़ी देर पहले Mujib-ur-Rehman कहते हैं देखिए उनको तो पुलिस ढूंढ नहीं रही है और सबको पता है वो कहां पर है, लेकिन जमाती क्या कर रहे हैं, साद साहब क्या कर रहे हैं, वो सब सब सबके सामने है।
कुछ भी सामने नहीं है, देश के सामने सिर्फ सच्चाई है।
ठीक है, मुझे Mujib-ur-Rehman आपको जब वक्त मिला आपने अपनी बात को रखा। रिजवान अहमद के साथ मेरा सवाल है, Mujib-ur-Rehman आप एक तो पहले तो शपथ लीजिए कि आप बिना टोके किसी को बोलने देंगे और अपनी टर्न पे बोलेंगे। मेरा शो ऐसा नहीं है जिसमें सब एक साथ बोले। और इन्होंने माना है रिजवान अहमद की इनको पता है कि maulana saad कहां पर है, तो देश के भले के लिए बताएं देश को कहां पर है। रिजवान बोलिए, लगता है आवाज में कुछ।